Finally international travel खुल चुका है और क्या आपके दिमाग में ये ख्याल आ रहा है कि कौन सी सबसे पहली कंट्री होनी चाहिए? मेरे दिमाग में सेम ख्याल आया था और that's when I decided to go back to Thailand चौथी बार, because I think Thailand के साथ वो कंफर्ट रहता है कि यार हाँ घर के पास है, इंडिया के पास है, एंड सेकेंडली चीप है और बहुत ज़्यादा सुंदर कंट्री। और इसी आइडिया के साथ मैंने भी अपनी Thailand की ट्रिप प्लान करी। तो अगर आप भी ये जानना चाहते हैं कि 2022 में कोविड के बाद Thailand की ट्रिप कैसे बेस्ट वे में प्लान कर सकते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है, कहीं मत जाइए, क्योंकि हम लोग डिकोड करेंगे कि अगर आप अपनी ट्रिप प्लान कर रहे हैं तो आपको कैसी करनी चाहिए। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। मेरा नाम है Aakash Malhotra A K A WanderWithSky, और मैं अभी दो हफ्ते Thailand में काट के आया हूँ और क्या टाइम था। uh, इन दो हफ्तों में मैंने बहुत कुछ एक्सप्लोर किया, from the cities to the wilderness of Thailand. हमने हर चीज़ किया and I covered the southern part of the Thailand starting from Bangkok till Phuket, और इस चीज़ को डिकोड करेंगे हम और आप साथ में। बट आज मेरे साथ एक बहुत स्पेशल गेस्ट, अगर आप गेस कर सकते हैं तो अभी गेस कर लीजिए, because in three two one we have my travel partner Mishra ji with us. Mishra ji, कैसा लग रहा है फाइनली WanderWithSky के चैनल पे ऐसे कॉन्वर्सेशनल वाली वीडियो में आते हुए?
Thank you, thank you, thank you, thank you for welcoming me.
हाँ, काफी ऑनरेबल टाइम है।
काफी ऑनरेबल टाइम है।
हाँ, and how was how was Thailand? What how was Thailand for you in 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 like 10 seconds?
Thailand. You've been to Thailand four times, but मेरे लिए पहली बार था एंड uh, मुझे पानी बहुत पसंद है। लाइक तुम्हें पहाड़ों से प्यार है और मुझे पानी से प्यार है। And I feel Thailand was a mix of jungle experience and water experience and so adventurous. It was so offbeat for us from the regular Thailand that the whole country does. And I feel it'll be really cool to tell everyone how our experience was and how to do this.
Absolutely.
Yeah.
तो चलिए without further ado let's just jump into the biggest question कि अगर आप Thailand की ट्रिप प्लान कर रहे हैं तो कौन सी चीज़ दिमाग में आपकी रहनी चाहिए, फ्लाइट्स को कैसे करना है, Visa क्या होना चाहिए, प्रोसेस क्या है, कितना पैसा लगता है, क्या है। We gonna decode this all. आपके लिए मैं बार बार नीचे से देखूंगा क्योंकि मैंने सवालों का एक चिट्ठा बनाया है और वो चिट्ठा मैंने ज़मीन यहाँ पे रखा है कि हम पढ़ पाए, हम कर दें। इसका फ्लो, वीडियो का फ्लो कैसे होने वाला है कि पहले मैं आपको जनरली ज्ञान दे देता हूँ बहुत सारा, उसके बाद हम जाएंगे सीधा इंस्टाग्राम के जो सवाल आप लोगों ने मुझसे पूछे हैं and one by one we gonna try and answer them. Okay, so first of all let's get to the first and the most important कि यार हाँ मैं Thailand जा रहा हूँ तो मुझे Thailand की ट्रिप कैसे प्लान करनी चाहिए, फ्लाइट्स की टिकट्स कितने की आएंगी, मेरे कितने नंबर of Days are minimum जो मुझे चाहिए, और yes probably yes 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 वो सबसे इंपॉर्टेंट सवाल है।
When is the right time to travel to Thailand for sure? Yeah.
तो सबसे पहले बात कर लेते हैं हम about the flight tickets and we'll go in the flow जैसे हमने प्लान किया था। तो सबसे इंपॉर्टेंट है Flight ticket. मेरा ट्रिप था चौदह दिन का एंड मैं एंटर कर रहा था बैंकॉक से और मैंने सोचा कि यार वापस बैंकॉक जाने का कोई पॉइंट नहीं है, तो मैंने बोला एग्जिट करता हूँ मैं फुकेट से। तो हमने इसी तरह से इसको प्लान किया एंड We took a flight from New Delhi, नई नई दिल्ली से हमने सीधा Thailand के लिए फ़्लाइट ली टू बैंकॉक और वो मुझे कुछ कॉस्ट करी बारह हज़ार and coming back from Phuket to New Delhi again कुछ बारह हज़ार रुपये का टिकट कॉस्ट किया। मगर अगर आप राउंड ट्रिप लेते हैं Bangkok to Bangkok then you can get it between seventeen to twenty thousand और आप पैसे बचा सकते हैं। uh, आप सोच रहे होंगे कि मैंने ये क्यों किया। प्राइमरीली बिकॉज बैंकॉक वापस जाने का कोई पॉइंट नहीं था क्योंकि जो मेरा सर्किट था, जो मेरी आइटनरी थी वो थी शुरू हुई थी हमारी आइटनरी फ्रॉम बैंकॉक।
Yeah.
बैंकॉक से हम गए सीधे सूरत थानी टू एक्सप्लोर खाओशोक, खाओशोक से हम गए सीधे कराबी, कराबी से we went to Phi Phi islands, Phi Phi से हम सीधे पहुंचे फुकेट। तो इस सर्किट के बीच में फुकेट से हमें वापस बैंकॉक के लिए फ्लाइट लेनी पड़ती है और फिर बैंकॉक से हम फ्लाई आउट करते, डिडंट मेक सेंस, खर्चा हो जाता।
Didn't make sense.
तो इसलिए हमने सीधा डिसाइड किया कि हम लोग दो अलग अलग सिटी से इन एंड आउट करेंगे।
But when is the right time to travel? We did it in April.
Yeah. हम गए थे अप्रैल के महीने में, मगर अगर आप हमसे पूछे कि यार आप लोग प्लान करें तो is this the right time और नॉट, आई थिंक इंडिया की जो विंटर्स और स्प्रिंग टाइम होता है is actually the best time to travel to Thailand.
Yeah, that's something November से लेकर अर्ली uh, April तक. Yeah.
Yeah yeah so अगर आप प्लान कर रहे हैं तो आपको between November, December, Jan, Feb, March, April तक प्लान करना चाहिए क्योंकि मार्च, अप्रैल का मई और June is like they are hottest and then then comes the monsoon.
Hottest. July onwards, yeah.
So हाँ, तो मतलब मई और जून गर्मियों का मौसम हो जाता है तो obviously it's not the best. Though India ऐसी गर्मी नहीं है, वहाँ मैक्सिमम गर्मी पैंतीस डिग्री जाती है, but because near the ocean तो थोड़ा ह्यूमिड हो जाता है एंड एंड फिर उसके बाद आ जाता है monsoon, and monsoon is just not about rains because ocean के पास है, है ना, तो बारिशों की वजह से the tides get really high and tornadoes का बहुत सारा सर्कलिंग हो जाता है, तो beaches are not safe.
Feels very hot. And also like Thailand is known for water sports and everything. वो सब बंद होता है, बोट्स नहीं जाती. So like lot of uh, you'll miss out on a very large chunk of your experience अगर आप monsoon wettest time of the year में जाओगे तो.
हाँ
Yeah.
एग्जैक्टली, तो मतलब आई थिंक तो हमारे हिसाब से एंड गूगल के हिसाब से नवंबर टू अप्रैल के बीच में प्लान करना चाहिए। But if you are planning right now also, अच्छी चीज़ क्या है कि because this is the off season, इस टाइम ये सस्ता रहेगा। तो अगर आप सोलो ट्रैवलर हैं, बजटेड ट्रैवलर हैं, तो this is the right time for you to explore. जैसे ही मैंने भी ऐसे ही शुरू किया था, मैं भी इसी टाइम पे गया था, मैं फर्स्ट टाइम गया था पैसे बचाने के लिए। तो वीज़ा का क्या प्रोटोकॉल रहता है Aparajita?
Well, हम लोग तो गए थे right in the COVID time, but I guess the guidelines have changed. But yeah.
Because आपके लिए वो ज़रूरी है। तो आई थिंक अगर आप अभी Thailand जाने का प्लान करें तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको है, आपको कम से कम पाँच से सात दिन पहले Thailand पास के लिए अप्लाई करना है। जिस भी चीज़ के बारे में मैं बात कर रहा हूँ उन चीज़ों को मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ, उनके लिंक्स को डाल रहा हूँ, सो दैट आप लोग रीडायरेक्ट कर सकते हैं and you don't face face a lot of trouble and problems. तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है आपकी Thailand पास। uh, हमें Thailand पास मिल गया था एक से दो दिन के बीच में, मगर Thailand पास की वेबसाइट बोलती है कि कम से कम सात दिन पहले अप्लाई करना चाहिए। तो अगर आप प्लान कर रहे हैं तो कम से कम सात दिन पहले पक्का Thailand पास के लिए अप्लाई कर लीजिए। आपको जब Thailand पास मिल जाएगा तब for Indians visa on arrival है। Visa ऑन अराइवल का कॉस्ट है टू थाउजेंड बाट एंड आपको दो हज़ार बाट करेंसी लेके जानी है। इसका मतलब ये है वेरी सिंपल कि आपको इंडिया में ही करेंसी एक्सचेंज करनी पड़ेगी इन कैश, कार्ड्स और इंडियन करेंसी और डॉलर्स नहीं चलते हैं एट द इमिग्रेशन, तो आपको बाट ही देना है। तो याद रखिएगा कि कोई कम से कम नहीं हुई तो at least carry ten thousand baht already exchange in India, उससे आपको हेल्प होगा। हम लोग लेके गए थे। एक फ़नी चीज़ ये हुई कि हमने दो हज़ार बाट था, मगर हमें वहाँ बाईस सौ बाट चार्ज किया पर पर्सन, एंड हमें पर्ची में लिख के दिया दो हज़ार बाट। हमने ज़्यादा सवाल जवाब नहीं किया for God knows what reason, but the website से दो हज़ार बाट, तो आई थिंक वो आप चेक कर लेना, which is equal to almost
2.4 से you should just multiply.
always multiply, so it's around पाँच हज़ार रुपये, फाइव थाउजेंड इंडियन रुपीज़ का आपका वीज़ा ऑन अराइवल का कॉस्ट है। अगेन uh, इस वीज़ा प्रोसेस में आपको जो मैंडेटरी चीज़ें चाहिए होंगी वो है आपका Thailand पास। Thailand पास के लिए आपको अपना, आपको जो डॉक्यूमेंट सबमिट करने पड़ेंगे वो है आपका वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट फॉर श्योर, आपका पासपोर्ट। तो जब आप वेबसाइट पर जाएंगे तो प्लीज़ पीडीएफ फॉर्मेट में uh, दो एम बी के नीचे इन फाइल्स को रेडी रखें, because that is how it really works, ठीक है। अगर आपका जो कोविड प्रोटोकॉल है, अगर आप फुली वैक्सीनेटेड है तो starting first May two thousand twenty two, okay, Covid protocol for fully vaccinated change हो चुका है। सो आपको इंडिया से जाने से पहले या वहाँ पहुँचने के बाद कोविड टेस्ट कराने की कोई ज़रूरत नहीं है। मगर अगर आप हाफ वैक्सीनेटेड हैं या आपको वैक्सीन बिल्कुल नहीं हुआ है तो आपको जाना पड़ेगा through something called the sandbox program, जिसमें आपको क्वारंटीन करना पड़ेगा in Thailand after you land there. तो इस बात का पक्का ध्यान रखें, नीचे मैं लिंक डाल रहा हूँ for you guys to know better.
Yeah. Yeah.
Land करने के बाद Thailand पास दिखाना है, Thailand पास के साथ आपको दिखाना है अपना टिकट, आपका इमिग्रेशन फॉर्म जो आप वहीं पर ही भरेंगे, and then you cross the line and आप सीधे दो हज़ार बाट देने के बाद in next fifteen minutes you will get visa on arrival and then you are good to go to cross the immigration. मेरा Aparajita के साथ ऑब्वियसली ऐसे उन्होंने बताया, हम लोग गए थे through test and go program, तो हमें ये पूरा uh, एक दिन का क्वारंटीन और टेस्ट करवाना पड़ा, बट थैंकफुली अब वो प्रोटोकॉल नहीं है।
For vaccinated people.
And yeah, the biggest question which is the number of days. So Aparajita, what do you think, what is the best number of days that you would have wanted to, मतलब तुम्हें कितना दिन चाहिए था तुम्हें, for you how many days did you want
Ideal. I I wanted 30 days, but unfortunately आपको सिर्फ 15 दिन का Visa मिलता है. So Visa on arrival सिर्फ 15 days का होता है.
on arrival? Yeah.
So um, and I feel that Thailand is too big to co- to be covered in just 15 days.
Hmm.
So either you can do north of Thailand or you can do south of Thailand.
Hmm.
If you want to do all, then you'll miss out on some experiences. So I say that, and both uh, need like proper justice, full time, and like adventures are full.
Yeah, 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 yeah.
It's it has so much to offer कि आपको split करना पड़ेगा अपना trip. So you should, uh, I mean, we decided to do south this time because we wanted to do water-based activities, lots of water-based adventures, and we were missing the beach, uh, so that's why we picked the south.
Hmm.
Um, the north of Thailand actually has lots of jungle, lots of wildlife, um, which we will probably have to go again.
अगर आप मुझसे पूछे कि what's the best way to plan it, तो मैं आपको पहले Thailand तोड़ के बताता हूँ कैसा है। Thailand के आप तीन हिस्से पकड़ लीजिए, नॉर्थ, सेंट्रल, साउथ। नॉर्थ है आपका छांगमय, छांगरन, पूरा jungle side, it is where it's called the cultural side of Thailand, वहाँ से कल्चर स्टार्ट हुआ था। सेंट्रल है आपका पूरा cities, party, normal beaches, Bangkok, Pattaya, सूरत थानी एंड then आप साउथ में आ जाते हैं जहाँ पे आप आते हैं कराबी को, कोसामुई कोफीफी कोताओ फुकेट। तो ये मतलब this is how the geography is. अब अगर आप ट्रैवल करना चाहते हैं और अगर आप हमारी तरह हैं और आप स्लो ट्रैवलर्स हैं and you want to experience it well, नहीं हो पाएगा। नॉर्थ साउथ आप अच्छे से नहीं कर पाएंगे बिकॉज ट्रैवलिंग टाइम थोड़ा ज़्यादा है और हम लोगों ने भी ट्रैवल ऐसे फ्लाइट्स में नहीं किया, हमने ट्रेन वगैरह इस्तेमाल करी। तो it's completely on you how to plan it. But हमने क्या प्लान किया मैं आपको वो बताना चाहता हूँ। हमने लिए टोटल ऑफ थर्टीन डेज एंड हमने स्टार्ट किया हमारी ट्रिप फ्रॉम बैंकॉक। जो व्लॉग्स आने वाले हैं उसमें मैं आपको सब कुछ इन डिटेल दिखाने वाला हूँ। मैंने आप सुपर एक्साइटेड फॉर इट। उसके बाद हम गए स्ट्रेट टू क्राबी। क्राबी में हम रहे रैले बीच में। रैले बीच से हम गए कोफीफी, वहाँ पे हमने करी स्कूबा फ्री डाइविंग। हमने माया बे फाइनली खुल चुका है तो हमने माया बे एक्सपीरियंस किया एंड उसके बाद हम सीधे गए फुकेट एंड फुकेट पे हमने ट्रिप को किया close and this took us around twelve to thirteen days, ठीक है। और fourteen day we were in Phuket and then we flew back. तो अगर आप ये ट्रिप प्लान कर रहे हैं तो इट्स कंप्लीटली ऑन यू, मगर अगर आप नॉर्थ साउथ मिक्स करना चाहते हैं तो ना आपको सेवन सेवन डेज करना पड़ेगा और बीच में आपको दो तीन दिन लगेंगे तो बहुत टाइट हो जाता है। तो मेरे हिसाब से फोर्टीन डेज बेस्ट है, मगर अगर आप स्लो ट्रैवलर हैं और आपको पूरा एक्सप्लोर करना है then I would recommend you okay कि आप इंडिया से वीज़ा अप्लाई करें, आप जाएँ एम्बेसी से थर्टी डे का लेके आराम से एक्सप्लोर करें। फॉर पीपल जो लोग हैं वीकेंड ट्रैवलर्स, चार से पाँच दिन उन्हें क्या करना चाहिए, आई वुड रिकमेंड कि आप सीधे बैंकॉक में लैंड करें। बैंकॉक से आप सीधे लीजिए flight to Surat Thani, go to Koh Samui and then come back to Bangkok. या आप बैंकॉक पत्या सर्किट कर सकते हैं। Thailand has something to offer for everyone.
Absolutely. And for all kind of itineraries, we have something really cool planned where we will be uh, launching our itineraries and you can book them. So more details will be.
<laughs> Shameless plug in. तो बेसिकली हुआ हो क्या रहा है अभी, and that's why Aparajita is working on this with me. हम लोग कर रहे हैं जो हमारी आइटनरी है, बेसिकली हम जानते हैं कि most of you won't be able to comfortably plan this पूरा बिकॉज आपको अपना बीच का जो ट्रिप्स हैं, टेकिंग बोट्स, टेकिंग ट्रेन्स, वो भी प्लान करना पड़ता है। Then so we are planning to work with a company and नीचे डिस्क्रिप्शन में हम लिंक डाल रहे हैं about this whole itinerary and how आप ये आइटनरी बुक कर सकते हैं। तो I think that is gonna be the awesome thing. So good job Mishra ji on that, planning this thing out. And description में लिंक है, go check it out, sign up there and somebody from the team will hit you up and take you through the whole process.
Yeah.
कहाँ से way to enter and way to exit from, ठीक है, बहुत मतलब पोर्ट्स कहाँ कहाँ पर है अगर आप इंडिया से जा रहे हैं तो आई थिंक दो पोर्ट है Thailand में, एक है बैंकॉक और अगला पोर्ट है आपका फुकेट, एंड इन दो से आप एंटर एग्जिट कर सकते हैं।
Sure.
इंडिया से जो फ्लाइट्स जाती हैं, ठीक है, दोनों Indian airlines, Indian based airlines और इंटरनेशनल एयरलाइंस दोनों जाती हैं। हम लोग जब गए थे we went in Thai Airways, again a beautiful experience, Airbus A three eighty, oh my god, मतलब इतने सालों के बाद, uh, दो साल के बाद ऐसे बड़े फ्लाइट में बैठ के बहुत मज़ा आया।
Yeah.
And the cost is the same, that's the best part.
The cost is the same, yeah.
Yeah
And it's also more comfortable. I feel अगर आपको मतलब it might be cheaper if you book with a domestic flight round trip, but uh, one way cost is the same if you book either, but it's more comfortable.
hmm round trip, हाँ, एंड एंड हम वापस आए फ्रॉम फुकेट इन इंडिगो और वो हमें कुछ पड़ा बारह हज़ार अगेन, तो और वो था छोटा वाला प्लेन थ्री बाई थ्री कॉन्फ़िगरेशन वाला।
हाँ.
तो आई थिंक ओवरऑल uh, अगर आप जा रहे हैं then you will find domestic airlines flying back from Phuket और इंटरनेशनल तो सिर्फ बैंकॉक पे ही है अभी के लिए।
Yeah.
मगर जैसे जैसे प्रोटोकॉल्स खुल रहे हैं more and more airlines are adding up and the cost is going down, तो ये बेस्ट टाइम है for you to actually plan because market अभी ओपन अप हो रही है।
Yeah.
Everything is very cheap and everything is awesome, so don't forget, go ahead, plan it out and have a super time.
Yeah.
अगला सवाल है आपका कॉस्ट ऑफ लिविंग। अगर आप Thailand की ट्रिप प्लान कर रहे हैं तो what is the basic cost of living? मेरे
हमारी 13 डेज की trip was about
one lakh each.
a little more than one lakh because हमने शॉपिंग भी काफी
शॉपिंग मत गिनो यार, मतलब मेरे हिसाब से shopping is everyone's personal interest and मतलब इन मतलब आई एंडेड अप शॉपिंग, मैंने कैमरा बैग खरीदा तो वो मुझे कॉस्ट कर गया, तुम लोगों ने अलग शॉपिंग तुम्हें कॉस्ट कर गया।
या
अगर आप बजट, अगर आप सिर्फ मतलब या आप सिर्फ ऐसे you just getting back few things for family and all, तो इतना ज़्यादा नहीं होता है।
सिर्फ घूमने जाओगे तो फिर about a lakh is good.
तो but I would say on an average एक लाख रुपए हमारे दो हफ्ते के पर पर्सन लगे, including everything. Okay, and this is inclusive, I tell you what all this inclusive a stay, हमारा खाना, हमारा ट्रांसपोर्ट बिटवीन द सिटीज़, हमारा ट्रांसपोर्ट एंड हमारे tours inside different places, Phi Phi वगैरह में, and again and a little bit of common things जो हमने कॉमन इंटरेस्ट में किया, जैसे पार्टी वार्टी कर ली तो उसका भी खर्चा आ गया, तो आई थिंक वो सब इंक्लूडेड है, पार्टी का भी इंक्लूडेड है बाय द वे, ठीक है, जो भी हमने किया था।
Yeah.
तो एक लाख रुपए दो हफ्ते का पर पर्सन आया, which breaks it down to around around छः से सात हज़ार रुपये पर डे, छः हज़ार रुपये पर डे पर पर्सन।
Three. Yeah. Yeah. And it's also cheaper if you travel in groups, right? Like हमारे लिए we could we we could book like more premium uh, rooms and experiences only because हम तीन लोग थे and हम by three एक रूम को split कर लेते थे तो it became very cheap for us per person that way.
हाँ,
So but if you end up like being like four people, two rooms like that, it might increase your cost a little bit.
तो बेसिकली ये है कि मोर द मेरियर, ठीक है, मगर अगर आप सोलो जा रहे हैं, ठीक है, तो आप हॉस्टल्स में रह सकते हैं। हम लोग हॉस्टल्स में नहीं रहे, हम होटल्स में रहे।
Yeah. Yeah.
हॉस्टल्स अगेन वही काम करता है, आप शेयरिंग में हैं तो आपका खर्चा कम हो जाता है।
Yeah.
एंड अगर आप लोकल फूड खा रहे हैं, आप ज़्यादा एक्जॉटिक नहीं हो रहे हैं, देन ट्रस्ट मी आपका एक meal won't cost you more than ढाई सौ से तीन सौ रुपये Indian rupees.
But if you're a vegetarian and if you want to eat from a place which is like, you know, you're sure कि खाना मतलब खाने में थोड़े श्रिम्प पाउडर नहीं डाला हुआ है, तो फिर उसके लिए तो for sure it becomes a little expensive, the food, but it's fine.
हाँ, we'll jump into the vegetarian part. जो भी वेजिटेरियंस हैं, अब अगला सवाल हमारा आ रहा है वेजिटेरियन खाने वाला, हमने मिश्रा जी को बुलाया है, ये तो मतलब फुल पावर वेजिटेरियन है, तो ये आपको पूरे एक्सपीरियंसेस बताएंगे अपने वेजिटेरियन खाने के बारे में in Thailand. But before that let's just finish this list and then get jump into next part, ठीक है। तो कॉस्ट ऑफ लिविंग आप लगा लीजिए पर पर्सन, जब तीन बंदे गए थे तब अराउंड पाँच हज़ार रुपये, पाँच से साढ़े छः हज़ार रुपये पर डे था, which was very decent in terms of per person, very decent in terms of the experiences that we had.
Per person.
But आप इसको completely control कर सकते हैं and you can bring it down to three thousand a night also. ये सब आपके हाथ में है। हॉस्टल्स में रहिए, लोकल खाना खाइए, स्लो बोट्स पे Travel करिए, फ्लाइट मत लीजिए, ट्रेन लीजिए, and the cost will go down. We will jump into the itinerary and जो मेरे ब्लॉग्स आएंगे तो उसमें भी आपको और डिटेल पता चलेगा कि हमने कैसे point A to B travel किया, बी से सी कैसे गए, ठीक है। तो प्लीज़ अगर ब्लॉग्स आ चुके हैं तो लिंक यहाँ पर है, जाके ब्लॉग्स चेकआउट करना शुरू करो, because उसमें आपको और डेप्थ में पता चलेगा इनसाइड एवरी सिटी हमने क्या किया। But this video is primarily to wrap up the whole trip and kind of हमारा जितना भी ज्ञान है मैं वो ऑनलाइन डाल दें और आप लोगों को थोड़ी सी हेल्प हो जाए। That's the whole plan. तो थोड़ा जेनरिक है बट व्लॉग्स, दैट्स इट। अगला सवाल है अकोमोडेशन फाइव स्टार और बजटेड। आई वुड से दोनों एक्सपीरियंस करिए, बिकॉज प्लेसेस लाइक फीफी, अगर आप बीच फ्रंट पे रहते हैं तो it's way more experiential than staying inside the गलियाँ। बट अगर आप सिटीज़ में रह रहे हैं तो definitely go and stay in hostels, because city में एक्सपीरियंस का मतलब भी वही होगा कि आप you will be on the fiftieth floor probably and see the city, that's it. तो मतलब
Yeah, and like hostel में रहने का is the best thing that you meet new people and it's so much fun.
या
If you go solo, you can actually meet people who share similar interests and वो आपके साथ diving जा सकते हैं and it, if your trip becomes more fun actually.
more fun, purely purely more fun, I agree.
Yeah. Yeah.
And the last सवाल on this whole list is finance. अगर आप Thailand जा रहे हैं तो क्या आपको फोरेक्स ले जाना चाहिए? मेरे हिसाब से carry minimum, bare minimum at least ten thousand baht की अगर आप एंटर कर सकें।
But cards work, yeah.
Cards work, that
Debit cards are great. Credit cards, debit cards, both are both work.
they work but they come with the baggage. तो बेसिकली क्या होता है कि अगर आप कार्ड्स यूज़ कर रहे हैं in ATM, then ATM machine में आपको मिनिमम दो चीज़ें चार्ज होंगी। एक तो आपको उनकी मशीन यूज़ करने के ढाई सौ से तीन सौ बाट चार्ज होंगे, which is around thousand bucks, thousand rupees, और साथ में आपका जो बैंक है वो आपको फोरेक्स कन्वर्जन फ़ी चार्ज करेगा।
Yeah.
सो टेक्निकली अभी जो रेट चल रहा है फोरेक्स का वो है टू पॉइंट टू थ्री, और हम लोग मल्टीप्लाई कर रहे हैं टू पॉइंट फोर से, बिकॉज हम वो चीज़ें सब इंक्लूड कर रहे थे कि हमारा जो एक्सचेंज रेट है।
Yeah.
मगर अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड है जिसमें ज़ीरो परसेंट मार्कअप है on forex, then that's a plus plus, ठीक है, जो मेरे पास है।
Mm.
So that was a saviour. Also जब कैश आप इंडियन रुपीज़ ले जान, अगर आप कैश लेके जाएंगे यहाँ से इंडियन रुपीज़ और वहाँ पे कन्वर्ट कराएंगे तो you won't get the best rate, because obviously बहुत सारी जगह में मेरे साथ हुआ कि they weren't accepting Indian currency.
Yeah.
तो बेटर है कि अगर आपका कैश है,
And the ones that were, वो exchange rate बहुत like बहुत high था.
बहुत हाई था, बहुत हाई था, हाई था। तो बेस्ट ये है कि अगर आप कैश ले जाना चाहते हैं तो पहले ही कन्वर्ट करके ले जाइए, बिकॉज ऑब्वियसली आप वापस आकर उसको वापस चेंज भी करा सकते हैं, बच जाता है तो। मगर अगर आप हमारी तरह and you just don't want to carry so much cash, तो आप कार्ड्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, आप एटीएम से विड्रॉ कर सकते हैं। जस्ट रिमेंबर टू थिंग्स, पहली बात Visa और मास्टर कार्ड होना चाहिए, ठीक है, that's very important. And secondly अपना इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन अपने मोबाइल बैंकिंग ऐप में जाके चालू कर लेना। ऐसे नहीं है कि आपने कार्ड डालो चालू हो जाएगा। So you have to switch it on and that is the most important thing. But then again मैं एक चीज़ को बार बार रिपीट करना चाहूँगा कि the easiest way to do it is to have a card जिसमें ज़ीरो परसेंट मार्कअप है। देयर आर मैनी, अभी मैंने एक बहुत रिसेंटली एक ब्रांड के साथ काम किया था जिनका नाम है, and I want to mention them, this is not not sponsored, मैंने पहले काम किया था, इट्स कॉल्ड नियो कार्ड्स।
सो नियो कार्ड की अच्छी बात यह है, it's a debit card with zero percent forex markup. तो आप अपना पैसा नियो कार्ड में डाल दीजिए and then Neo card, Neo card का you can use, and Neo card has 150 currencies.
Mm. Yeah.
तो इट्स नॉट लाइक ये सिर्फ Thailand के लिए है, it's a savings account which can be used in any bank. Shameless plug in नहीं है, स्पॉन्सर्ड नहीं है, बस ज्ञान दे रहा हूँ, यूज़ करना है तो कर लेना। Again Neo card might help you guys out, ठीक है।
Yeah. Also, I think we should, uh, we haven't listed that down, but I think uh, talk about communication, like just network and phone, right? Like, yeah.
ओ हाँ, wow, good good stuff. Is SIM card and how can you be connected. Now जब आप इंडिया से जाते हैं, most of us take international roaming, तो एयरटेल और जियो की इंटरनेशनल रोमिंग है वहाँ पे, बट आपको 4000 इंडियन रुपीज़ में मिलेगा पाँच जी बी इंटरनेट और इनकमिंग आउटगोइंग 100 मिनट्स, ठीक है।
Yeah. Yeah.
Now this is a good option for somebody जिसको कॉल्स अटेंड करनी है, like me. For me clients call करते हैं, ब्रांड्स कॉल करते हैं, I need to might have to pick up call, and अगर मेरी रोमिंग ऑन नहीं है then I might have to pay hundred rupees per minute, ठीक है, international roaming.
Yeah. For me, for someone like me, I was full off. Like I took, I was totally out of reach, right?
या
So मेरा मेरा तो phone,
तो इनके लिए international roaming didn't make sense because उन चार हज़ार रुपये की जगह आप Thailand में जाके Thailand में दो SIM, so Thailand has a culture of seven eleven, आप सबको पता ही होगा।
yeah.
अगर आपको कुछ भी खाना है, कुछ भी पीना है, just head to seven eleven, that is your place.
I love 7-Eleven. Yeah.
It's like the not not mall, like super mart, जहाँ पे आपको खाने से लेके, पीने से लेके, इंस्टेंट फूड से लेके, मेडिसिन से लेके, कॉस्मेटिक से लेके, अल्कोहल से लेके, सिगरेट से लेके सब कुछ मिल सकता है।
Yeah. Medicines, basic medicines.
मैं सब कुछ लिस्ट डाउन इसलिए कर रहा हूँ कि आपको पता होना चाहिए। सेवन इलेवन एंड सेवन इलेवन में ही आपको आपका SIM card भी मिल जाएगा। दो कंपनीज है, uh, एक है ट्रू एच और दूसरी है ए आई एस, जो कि है best when it comes to getting a SIM card. हमने जो SIM card लिया था वो मैंने हमने लिया था ट्रू एच का।
Very good.
Best experience was the five G. हमने पहली बार लाइफ में फाइव जी एक्सपीरियंस किया।
Yeah.
डाउनलोड स्पीड्स वह इंसेन, आप यहाँ देख सकते हैं, मतलब ऐसे भाग रहा था कि मैं क्या बताऊँ। uh, हमने लिया जो SIM card वो हमने लिया फिफ्टीन डेज़ का फॉर सिक्स हंड्रेड बाट मैंने जो लिया था, एंड उसमें मुझे मिला था थर्टी जी बी हाई। तो क्या है ना, these countries are not internet neutral. इसका मतलब सिंपली ये है कि कंपनीज पैसा देती हैं इन टेलीकॉम को कि आप हमारी ऐप प्रमोट करो, उसमें फ्री इंटरनेट दो, इस टाइप का। तो मुझे मिला था thirty G B high speed internet plus all apps free, Instagram, WhatsApp, जो हम लोग यूज़ करते हैं, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप, फेसबुक, यूट्यूब नहीं, यूट्यूब तो था डेटा के थ्रू, एंड फोर्टीन डेज, हाँ यूट्यूब नहीं था उसमें, तो तुम वो तुम्हारे डेटा से चार्ज होता था ना, तुम्हें आता था ना मैसेज डेटा वाला, उससे चार्ज होता था।
Mm-hmm. All apps included. Yeah. Huh. I तो used YouTube a lot, yeah. Yeah.
तो ऐसे आपको thirty G B high speed internet मिलता है। मुझे लगा था मेरे लिए कम होगा, I wanted to buy hundred G B at least, but I swear thirty G B मुझसे ख़त्म हुआ है नहीं, मुझे नहीं पता।
मैंने तो उसमें नेटफ्लिक्स भी देखा है मतलब.
बहुत बढ़िया। तो Aparajita got a True Edge का SIM card for two ninety nine bahts, जिसमें इंटरनेट कम था, पंद्रह जी बी था, बट सारे ऐप्स फ्री थे, सब फ्री था, but she also didn't have any problem.
<laughs> Yeah. Yeah. सब फ्री था.
So I would say अगर आप काम कर, आपको काम भी करना है तो it's better always to buy the six hundred ninety nine baht का SIM card, बट अगर नहीं काम वाम नहीं करना है तो the cheaper one is also better.
Both work. Yeah, yeah, both work.
But please get either True Edge और get A I S, don't get anything else, because इनका नेटवर्क पूरे Thailand में सबसे बेस्ट है। हमें कहीं पर भी इंटरनेट इशू नहीं हुआ, स्पेशली ओशन के बीच में भी हमें इंटरनेट मिल रहा था, तो I think that was the best
बिल्कुल problem. In middle of the ocean, yeah. While commuting, train में भी it was amazing.
because वो किसी सवाल पूछा नहीं। Drones in Thailand, I think मेरे कंटेंट को देख के gears in travelling in Thailand, I think drones के लिए मैंने कोई स्पेशल परमिशन नहीं ली to carry my drone to Thailand.
Yes, generally. Hmm.
मैंने अपना इंडिया से ड्रोन जो मेरा इंडिया में ख़रीदा हुआ है उसको मैंने डाला अपने चेक इन बैग में और बैटरीज को डाला हैंड बैग में। I landed in Thailand. Thailand is a very drone friendly country, वहाँ पे ड्रोन बिकते भी हैं। रिसेंटली इंडिया ने ड्रोन्स को बैन कर दिया है इम्पोर्ट, तो आई वोंट रिकमेंड कि आप ड्रोन खरीद के इंडिया में लाएं, बिकॉज अगर आपको कस्टम्स पर रोक लिया then you might the drone might get confiscated. But अगर आपका ड्रोन आपका पर्सनल ड्रोन है जो आप इंडिया से ही लेके जा रहे हैं, then definitely no one can stop you. Always have the bill with you just in case सवाल उठते हैं। In Thailand just make sure about three things that don't fly above sixty metres. मैंने जो किया था बिकॉज uh, वैसे तो वन ट्वेंटी मीटर लिमिट है, मगर साठ मीटर के ऊपर I don't like to fly either ways. Secondly just make sure कि आप पॉपुलेटेड एरिया पे नहीं उड़ा रहे हैं, आप बिल्डिंग्स के बीच में नहीं उड़ा रहे हैं। ट्राई एंड फ्लाई जहाँ पे लोग नहीं हैं। जितने कम आई बॉल्स उतना better drone flying experience life में हमेशा याद रखना, क्योंकि जब ड्रोन उड़ता है तो आवाज़ आती है, सब देखते हैं एंड देन आप कॉन्शियस फील करते हैं, कुछ भी हो सकता है। So just try and keep it safe. Beyond that I think the only place जहाँ पे मैंने ड्रोन नहीं उड़ाया था वो था फीफी में माया बे, बिकॉज वहाँ पे ड्रोन परमिटेड नहीं थे। तो जस्ट चेक जहाँ भी आप जा रहे हैं वहाँ पे लोकल ड्रोन लॉ चेक करिए, अपने गाइड से पूछिए कि ड्रोन उड़ा सकते हैं, अगर आपको कॉन्फिडेंस देते हैं तो उड़ाइए। एज सच मैंने कोई परमिशन नहीं ली, I will be very frank, but मुझे ड्रोन उड़ाने में कोई प्रॉब्लम नहीं हुई क्योंकि मैंने ड्रोन कोई भी ऐसी जगह पर नहीं उड़ाया जहाँ पे किसी और को इनकन्वीनियंस हो सकती थी।
Yeah.
And that is a very important thing to keep in your mind, ठीक है। But now we gonna quickly jump into the questions जो आप लोगों ने हमसे पूछे थे, बिकॉज मेरे को लगा कि यार डाउट्स को आंसर करें, तो बेसिक्स हमने कवर कर लिए हैं और अब हम आपके डाउट्स को एक बाय एक लेंगे एंड वी विल सी हमने किन का जवाब दे दिया किन का नहीं दिया है।
Questions.
नवाब हमें तंग करते हुए, आओ नवाब जी, आपको यहाँ बैठना है, यहाँ बैठना है, कौन सेट है, यहाँ बैठना है, यहाँ बैठना है, यहाँ बैठना है, यहाँ बैठना है।
मैं बैठ रही हूँ उधर। अरे नवाब, चलो।
<laughs>
Yeah.
कंटिन्यू करते हैं, वरना हमें तंग करता रहेगा। Okay, travelling inside Thailand. Now Thailand के अंदर ट्रैवल करने के तीन तरीके हैं, by road, by rail, by air, ठीक है। हम एक एग्जाम्पल लेते हैं, हमने अपना प्लान किया था from Bangkok by water also, yes exactly by water also, कैसे भूल सकते हैं।
By water also.
हमने प्लान किया था from Bangkok straight to Surat Thani, क्योंकि हम जा रहे थे खाओ नेशनल पार्क की तरफ। ना Khao Sok National Park was one of the best experiences and I think एक परफेक्ट स्टार्ट था हमारी ट्रिप के लिए, बिकॉज हमें वो मोमेंटम में आना था to create content and to kind of push ourselves into extremes. तो इस जर्नी के लिए हमने चूज़ किया ट्रेन। नाउ ट्रेन के कैसे बुक कर सकते हैं आप, अगर आप ट्रेन से ट्रैवल करना चाहते हैं, बिकॉज आप ट्रेन ले सकते हैं टू द नॉर्थ, आप ट्रेन ले सकते हैं to south, and it's very convenient and train are great. बस वेजिटेरियंस अपना खाना पैक करा के ले जाना ट्रेन पे।
Yeah.
एक्सपीरियंस याद है मिश्रा जी भूत में तो सोई हुई थी।
मैं तो 18 घंटे भूखी थी।
हाँ, तो जस्ट मेक श्योर अठारह नहीं पड़ा था, इट वाज ट्वेल्व आवर्स, <laughs> अठारह घंटे।
बट मैंने खाना नहीं खाया था ना।
हाँ, तुमने खाना नहीं खाया था ऐसे थोड़ी, बट बारह घंटे का मतलब ट्रेन जर्नी था वो लॉन्गेस्ट।
Yeah, but I was hungry for it.
ठीक है, तो जस्ट मेक श्योर आप खाने जाते हैं, बट बाय ट्रेन अगर आप जा रहे हैं तो I will recommend कि आप सीधे बैंकॉक स्टेशन में जाइए एक दिन पहले फ्रॉम योर ट्रेन। आपको ऑनलाइन सारी ट्रेन की लिस्टिंग मिल जाएंगी, नीचे मैं डाल रहा हूँ लिंक जहाँ पे आप चेक कर सकते हैं ट्रेन टाइमिंग, और स्ट्रेट जाके आप रेलवे स्टेशन पे ट्रेन टिकट बुक करिए जो कि कंफर्म्ड होती हैं, क्योंकि ये ऑनलाइन वेबसाइट्स होती हैं, ये थर्ड पार्टी हैं, और आपकी बहुत सारे टाइम मैंने सुना है कि ट्रेन टिकट्स कैंसिल हो जाती हैं and it's a big hassle.
Yeah. And they overbook and like,
So just go to the Bangkok railway station and book your tickets, ठीक है, एक दिन पहले पर, एक दिन पहले हमने कई गलती करी थी, हम गए थे सुबह रात की ट्रेन के लिए और वो पब फुल हो चुका था, एंड दैट्स वाई हम सिटिंग चेयर, हाँ हम सिटिंग चेयर कार में गए बारह घंटे instead of a good first class AC, but experience फिर भी ठीक था।
yeah, yeah. Full था। फिर हमें सिटिंग चेयर में जाना पड़ा। Sleeper. Yeah.
Second option is by road, आप बसेस चलती हैं, आप बसेस ले सकते हैं। थर्ड इज बाय एयर, अगर आपका टाइम नहीं है तो you can straight fly down to Surat Thani and take a cab and go to the destination जो भी जहाँ भी आपको जाना है।
Mm-hmm.
And the last is by sea. अगर आप एक आइलैंड से दूसरे आइलैंड पे जा रहे हैं तो आपका दो मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट है, आप ले सकते हैं एक स्लो बोट या आप ले सकते हैं speed boat. Now slow boat is like a ferry, बहुत ही सी फेरी है जो कि स्लो स्पीड पे चलती है। फॉर एग्जांपल अगर आप क्राबी से जा रहे हैं फीफी, तो अब आपकी स्लो बोट चलेगी ऑलमोस्ट दो से ढाई घंटे में, और आपका जो स्पीड बोट है वो आपको फोर्टी मिनट्स में पहुंचा देगा। बट स्पीड बोट में एसी नहीं है, पूरा ओपन होता है, तो ऑब्वियसली हवा आती है तो नॉर्मल रहते हैं। बट मेरे हिसाब से अगर आप मेरा एक्सपीरियंस पूछेंगे तो I love going in a slow boat. I think AC था, कंफर्टेबल था, and I could do my work.
Yeah. It wasn't a boat, it was more like a ferry.
Ferry, a very big ferry, a very big ferry ferry.
Yeah.
So I think ये हमारा मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट का सेक्शन कवर करता है।
How to bargain and find the best deals while traveling. Well, um, जैसे I don't know if any of you like shop a lot in India, but Sarojini Nagar is your best training, right? अगर आप सरोजनी नगर गए हो और आपने वहाँ पे बार्गेनिंग करी है तो फिर आप वही सारी लर्निंग्स अपनी जाके Thailand में <laughs> अप्लाई करो। तो मैंने और सानिया ने आकाश के लिए भी we basically bargained across, be it in shopping, be it in even hotel bookings or uh, boats uh, से लेकर आपके like if you want to do adventure sports also, there's a lot of scope for bargaining. So make sure आप पहले ही उसमें like if you really want to uh, go on a budgeted trip, definitely be shameless and uh, अपना प्राइस आप कन्विंस कर सकते हो. Just don't be too shameless. Aakash, Aakash.
हाँ, मुझे तो शर्म ही आ जाती थी, मतलब जैसे लोग वो उसने बोला हजार बाट, सीधे ही दो सौ बाट, and
But it works, it works, it does. And then like we sort of settle at 400.
<laughs>
तो but आपको थोड़ा सा आना चाहिए, वही सरोजनी नगर मॉडल है, full, full, full.
हाँ, Full power, तो just make sure that.
<laughs> Yeah. So yeah, you get the best deals and uh, honestly, Thailand is a very warm country. लोग बहुत प्यारे हैं. They live on tourism and they welcome you like family.
हाँ,
So it will not be a problem at all. And um, support them. They've come back after so long, right? So pay pay where it's due.
Aparajita, find best deals while traveling.
Well, finding best deals, I personally feel you need to choose the local apps for sure.
पहले होता है कि यार just go around and ask the information center जो लोग पैकेजेस बेच रहे हैं, तीन चार लोगों जगह से रेट ले लो।
Yeah.
सो तुम्हें जनरल आइडिया हो जाता है कि what is the market movement like, ठीक है।
Yeah.
एंड थोड़ा ऑनलाइन रिसर्च कर लो and then you know sweet spot. I tell you very good example, हमने फुकेट में jet ski, jet ski और इन लोगों ने वो किया हवा में उड़ने वाला पैरासेलिंग, एंड उसने हमें बोला छः हज़ार बाट, हमने वो किया तीन हज़ार बाट में।
Jet ski, parasail. Yeah. So it was great.
तो आप देख सकते हो <laughs> आप कितना नेगोशिएशन का फैक्टर है।
It was great. But I feel हम लोगों ने फिर भी थोड़ा सा expensive.
हाँ, अब तुम तो मतलब क्या ही बताएं मिश्रन देवी तुमका। To interact in foreign land where language is a barrier.
Your Google Translator is your savior. मैं तो मतलब तीन चार चीज़ें for sure learn कर लेती हूँ. Whenever I go, uh, I actually took a photo of like few things you should know, which we will share here. You can see like how to say hello, how to say thank you, how to ask directions, uh, like few words you should learn whenever you go locally. You should learn. And like uh,
This is this is guys vegetarian मंक्स भी रात तुमने नहीं बोला कभी ये?
มังสวิรัติ
monks रात.
पता नहीं वेजिटेरियन का लिखा तो है ना मंक्स भी रात।
<laughs> एनीवे, सो हम लोग हम लोग गूगल ट्रांसलेटर लेके जाते थे, लाइक ये अभी यूज़ कर रहा है, and that's very helpful.
มังสวิรัติ
And आपके पास इंटरनेट होगा अगर आप हमारी कनेक्टिविटी वाला।
जैसे Aparajita ने बताया गूगल ट्रांसलेटर आपका सेवियर है, ठीक है। दो तीन वर्ड सेव कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो, अगर नहीं बोल पा रहे हो तो दिखा देना, दैट्स द बेस्ट वे। साना की तरफ शब्द तोड़ के आई गो, मतलब मैंने एक चीज़ देखी है Thailand में कि सिंपल रखो इंग्लिश को, ठीक है। गो गो बैंकॉक या बोलो गो खाओशांग रोड, तो बंदे को समझ आएगा। I want to go to Khao Song road बोलोगे ना तो वो बंदा कंफ्यूज हो जाएगा। तो इंग्लिश को जितना छोटा रखोगे ना, food, vegetarian, vegetarian, I want vegetarian, इतना कंफ्यूजिंग हो जाता है उनके लिए।
Yeah. No fish oil, no oyster oil,
No fish oil, no no oyster oil, no no shrimp powder.
nothing. भाई खा हर जगह मिला देते हो क्या?
<laughs> अगला सवाल है, how to explore Phi Phi without getting confused if there is so many options available in activity.
Phi Phi is a wonderland for everyone who loves beaches, who loves landscapes. आपके लिए मतलब वहाँ पे बहुत blue crystal clear water and lots of water based adventures हैं।
तो यार तुम एक चीज़ का ध्यान रखो, फीफी में दो पार्ट हैं, एक है फीफी ले, एक है फीफी डॉन। जहाँ पे तुम रह रहे हो, जहाँ पे तुम खा रहे हो, चिल कर रहे हो, उस आइलैंड का नाम है फीफी डॉन, जो कि है द हैबिचुअल, द जहाँ पे रहने की जगह है, habitat island, the the stay island.
Hmm.
And then है फीफी ले, जो कि है एक नेशनल पार्क जिसके अराउंड डाइव साइट्स हैं।
Yeah.
तो लोग आते हैं फीफी डॉन में और जाते हैं घूमने फीफी ले के आसपास, जहाँ पे है माया बे, जहाँ पे है पीले लगून, जहाँ पे है आपका वाइकिंग केव्स और बहुत सारे scuba diving and free diving sites.
Yeah. Pile Lagoon, Viking Caves,
और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ में जो सबसे फेमस है वो है माया बे, जो कि फाइनली तीन साढ़े तीन साल का खुल चुका है। But now when it is finally open, it is very commercial also now, because उन्होंने अब अप्रोच पीछे से कर दिया, बिकॉज जो मेन माया बे है they are trying to restore it, and वहाँ पे बेबी शार्क्स मैंने देखी, तो it's getting restored now, it's which is a great.
काफी क्राउडेड है। हाँ Yeah.
तो आपका बेस्ट एक्सपीरियंशियल पार्ट क्या हो सकता है? जैसे हमारे लिए था free diving, scuba diving was a primary goal, and then exploring Koh Phi Phi Le. वैसे आप पहले डिसाइड करिए, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, आप डेफिनेटली आइलैंड हॉपिंग पे जाएंगे, you will explore monkey beach, bamboo beach, bamboo island, monkey island, James Bond island, ये सब है कमर्शियल जगह है।
There are some James Bond.
तो आप अपनी रिसर्च करिए, फिगर आउट करिए, कंफ्यूजन की कोई ज़रूरत नहीं है। बट I would say अगर आप फीफी ढंग से करना चाहते हैं तो कम से कम दो से तीन दिन तो दीजिए, because you want also.
दो दिन बहुत कम होंगे, तीन से चार दिन I feel is good.
हाँ, good enough, good enough.
Yeah.
If you want to do everything like dive, explore everything, then तीन से चार दिन लगेंगे।
Yeah.
वही चीज़ मैं रिपीट करूँगा बार बार कि अगर आप रियली प्लान कर रहे हैं फीफी तो पहले अपना चूज़ करिए कि आपको क्या चाहिए एंड उस हिसाब से अपना फीफी को प्लान करिए, है ना।
Hmm.
And that's how you won't get confused, that's how we work it out. Now the last question जो कि I think सबके दिमाग में यहाँ पे चल रहा है कि खाना क्या ज़रूरी है। अगर वेज नॉन वेजिटेरियंस की बात करते हैं तो I am pretty sure आप सब लोग सी फूड खाते होंगे, आप नॉन वेज खाते होंगे, मगर एक दूसरी साइड भी आती है जो कि है हमारी मिश्रा जी की साइड, जो कि है the vegetarian. So Mishra ji, if you want, अगर अगर मैं एक वेजिटेरियन हूँ, अगर मैं जा रहा हूँ Thailand, तो what will you recommend me?
So firstly, let me give you a context. अभी तक मैंने ज़्यादा इंटरनेशनल Travel नहीं किया है एंड अभी तक मैंने सिर्फ साउथ ईस्ट एशिया करा है, राइट? एंड जहाँ पे भी गई हूँ, Thailand भी, Thailand फिर भी is much more comfortable than say a Taiwan, right? And यहाँ पे आपको खाने के काफ़ी ऑप्शन मिलेंगे, बट आपको थोड़ा स्मार्टली प्लान करना पड़ेगा। If you are going to a location, वहाँ पे बिफोर हैंड सर्च करो कौन से रेस्टोरेंट्स हैं जो आपको वेजिटेरियन भी देते हैं। Thai, what's interesting about Thai food is that वो मीट डिपेंडेंट नहीं है, so it's more gravy dependent. So they most menus are customizable. तो अगर आप उनको गूगल ट्रांसलेटर में अच्छे से बताओ no fish oil, no oyster oil करके, and just use vegetables only. And if you're a vegan, they also give you that option. There lots of vegan restaurants over there. And if you don't, if you, I eat eggs, तो मेरे लिए काफ़ी आराम से I could like add like a little bit of nutrition in my overall food and enjoy my um, meals, right? And yeah, like काफी सारी, my favorite, all time favorite, if I have to say a few hacks, one is morning glory. वो मेरी सेवियर है, अल्टीमेट सेवियर। हर हर मील में मैंने चाहे ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर, मैंने मॉर्निंग ग्लोरी ज़रूर खाया है। एंड ये नॉन वेजिटेरियंस को भी बहुत पसंद आती है।
हाँ,
Second thing is seven eleven. Seven eleven में there are couple of things. वहाँ पे uh, you get these ready to eat frozen food. Uh, there were two packs which I'll share images of here. You can check these out. Two packs and आप उसको क्रॉस चेक कर लेना, जो वहाँ पे काउंटर में होती है उनसे बोलना वेजिटेरियन होना चाहिए। They they mock meats and all, तो you can check it out, soy based और tofu based, you can really check that out. And आपके काफ़ी ऑप्शन मिल जाते हैं। Then you get like butter toast and all of that. Seven eleven is amazing. वहाँ पे जाओ, कुछ ना कुछ तो पेट भरने के लिए मिल जाएगा। मेजरली स्वीट चीज़ें मिलेंगी, बट मिल जाएगा
I think I think अगर आप मुझसे पूछो to like kind of summarize the veg food, because obviously I I was there in Mishra ji when whenever she got pissed at me because वो वेज खाना नहीं मिल रहा था, is that दो चीज़ का ख्याल रखिए कि अगर आप थाई फूड ले रहे हैं तो थाई फूड में वेज ऑप्शंस बहुत सारे हैं, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
है।
And the good part is in Thai food वो वेज खाने को वेज तरीके से ही बनाते हैं।
नो, Not true.
No, अगर आप उन्हें बोल दो तो लेट मी फिनिश ना।
हाँ, स्पेसिफिकली. हाँ.
अगर आप उनको बोलो no fish oil no oil, तो वो आपका वेज खाना वेज तरीके से ही बनाएंगे and all the commercial restaurants know this now.
Yeah, they're used to Indian travelers.
या हाँ, मगर एक और इसका कॉन्टेक्स्ट ये है कि अगर आप कच्चे आम खा रहे हैं तो ये मत सोचिए कि जो उसमें मसाला डाला है वो मिर्ची है।
They're used to vegetarians coming. It's not mirchi, guys. उसमें shrimp oil है, shrimp masala, shrimp powder.
पाउडर, shrimp Powder है ना, श्रिम्प पाउडर में, हाँ।
Yeah, yeah, and with oil and all of that. And मैं पहले पहली बार जब मैंने खाया था तो I was telling आकाश कि आकाश इसमें से स्मेल आ रही है क्या है? कहता नहीं ये तो मिर्ची है इसने- और इसने मजे से खाया but I was constantly doubting कि इसमें कुछ तो है। And then like I McDonald's जाओगे you might think कि ओ मैकडोनल्ड्स में वेजिटेरियन मिलता है, नहीं मिलता guys. But Burger King has vegetarian one burger जहाँ पे आपको वेजिटेरियन बर्गर मिलता है। And of course there's lots of croissants and stuff you can uh, the one thing that my mother taught me when she was traveling abroad, वो एक छोटू सूटकेस लेके जाती है जिसमें वो रेडी टू ईट खाना रखती हैं <laughs> सिर्फ।
हम्म
सो, अगर आपको ये सब नहीं पसंद and you are very very strict because sometimes like you don't even like the kitchen, right, and uh, how they sort of cook it, and you don't know, you don't trust the restaurant also, कैसे बनाया जा रहा है खाना आपको पता नहीं है, या फिर आपको दिख गया है कि oh okay this is not, not something you're okay with, then carry your own food, you can carry ready to eat, and that's definitely backup that you should have. कम से कम like दस दिन के लिए जा रहे हो तो चार दिन का खाना हमेशा अपने पास रखो <laughs> जिससे ट्रेन में, बिकॉज कहीं पे भी ऑप्शन नहीं मिलता, लाइक एक्सेप्ट फ्लाइट्स आपको ऑप्शन नहीं देंगे कि आपको वेज कम्यूट करते समय वेज मील चाहिए, नॉन वेज मील चाहिए।
हम्म हम्म
You have to be very specific if you want to eat.
Yep, yep, yep.
Yeah.
तो आई थिंक Aparajita ने समराइज़ कर दिया है। From a third person perspective, अगर आप नॉनवेज खाना खाना चाहते हो तो आपके पास बहुत ऑप्शंस हैं।
Yeah.
सी फूड तो मतलब क्रेजी है वहाँ पे, मगर again I will recommend you one thing, अगर आप पहले ना आपने कभी इंटरनेशनल Travel नहीं किया और आप पहली बार जा रहे हैं, then just have a very open mind and ask if you have doubts, because खाना बहुत ज़रूरी है and obviously like these countries are very comfortable with eating any kind of meat, ठीक है, मतलब क्रोकोडाइल मीट तक चले जाता है मामला, तो मतलब काफ़ी, तो मतलब आप सवाल पूछना बहुत ज़रूरी है and it's much better to kind of think, but I think I think हमने वीडियो बहुत लंबी खींच दी है मिश्रा जी।
Yeah. काफ़ी स्कैरी मेरे लिए तो। Yeah. So we'll edit it and we'll make it short.
We'll edit and we'll make it short, सही है।
<laughs>
Uh, but, uh, I think this kind of gives a whole space कि हमने ये ट्रिप में क्या-क्या किया और आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं।
काफ़ी फन थी।
मगर जैसे आप सबको पता है मेरी हार्ड ड्राइव क्रैश हो गई है and that's the reason why ये वीडियो पहले आ रही है from other videos, because I need some time to retrieve the data, uh, and get those vlogs on. But अगर आपने यहाँ तक देख लिया तो thank you so much watching this video. Please क्या ना करना भूले मिश्रा जी,
Woo! सब्सक्राइब के बटन को फोड़ना मत भूले।
ठीक है, तो ये प्लीज़ कर लीजिएगा, बिकॉज जैसे मैं हमेशा कहता हूँ आप हो तो हम हैं और हमें तो है।
जहाँ और आई होप आप लोगों की Thailand ट्रिप सुपर अमेजिंग रहे। एंड हमें डीएम कर सकते हैं if you have any doubts, comments.
yes, and again नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अगर आपको आइटनरी बुक करनी है, चेकआउट करनी है, देन इज अ लिंक नीचे, please go ahead, feel free to reach out to us. Thank you so much. This is me Aakash Malhotra A K WanderWithSky, और ये है हमारी Mishra ji signing out.
Chhotu traveller.
But thank you so much for joining us today.
<laughs>
I love you all. Vlogs आ रहे हैं अगले हफ्ते, प्यार बना के रखें। See you next time.